सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India Anganwadi news channel की आज सुबह सात बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपको मानदेय के विषय में कुछ जानकारी से अवगत कराना चाहेंगे। एक बढ़िया खुशखबरी है उन बहनों के लिए जिनका पैंतालीस सौ रुपया मानदेय मार्च का बकाया रह गया था। वो पैसा आपको बता दें कि कल तीन मई को खाते में आया हुआ दिखा है। दो बहनों ने इसकी जानकारी भी भेजी है, कहाँ से बहन है वो भी आपको बताएंगे। जैसा कि मैसेज आप देख सकते हैं, पैंतालीस सौ रुपये हैं क्रेडिट हुए हैं अकाउंट में और ये तीन पाँच दो हज़ार चौबीस यानी कल की ये डेट है तीन मई। तीन मई को कल ही पैसे पैंतालीस सौ आए हैं। जिन बहनों के रह गए थे पैंतालीस सौ, शायद उनके ये पहुंच रहे हों। ये पैसा अभी अप्रैल का नहीं है, तो ये मत समझना कि अप्रैल का पैसा खाते में आ गया। कुसुम जी हैं आगरा से। मैं आपको बता दूं, उत्तर प्रदेश के आगरा जिले से कुसुम बहन, जिनके खाते में पैंतालीस सौ रुपये कल तीन मई को आए हैं। तो आगे चलते हैं, कुछ और मैसेज बताएंगे। मैंने लिखा है, आगरा में आज पैंतालीस सौ का मैसेज आया है। आज का मतलब कल तीन मई को। बात करें रामवती बहन की, ये भी आगरा से आती हैं और इन्होंने भी अपने वहां से जानकारी भेजी है। पैंतालीस सौ रुपये इनके वहां पर भी कल पहुंचे हैं। कल का मतलब तीन तारीख को, और ऊपर आप ये फ्राइडे तीन मई ये मैसेज में ऊपर देख भी सकते हैं। कल ही इनके अकाउंट में ये मैसेज आया है पैंतालीस सौ रुपये का, जो कि एक महीने का केंद्र सरकार का पैसा है। कई बहनों का कहना था कि उनका अभी एक ही महीने का आया था, एक महीने का बकाया था। लेकिन अब ध्यान देना, ये पैसे जो मार्च के पहुंच जाएंगे उसके बाद अब अप्रैल महीना भी पूरा हो चुका है। तो अभी हर आंगनबाड़ी बहन का पैंतालीस सौ रुपया केंद्र सरकार का अप्रैल का पैसा प्लस आपका राज्य सरकार का पंद्रह सौ पीएलआई प्लस जो राज्य सरकार का पंद्रह सौ अतिरिक्त मानदेय प्लस पीएलआई, वो दोनों पैसे अभी भी बकाया हैं। तो अभी एक महीने का तो पूरा पूरा मानदेय बकाया है, बाकी कुछ महीनों का एक महीना पहले का भी केंद्र सरकार का बकाया है। ऐसी कुछ चीजें हैं जिनका अलग-अलग देखने को मिला। वहीं अभी तक इतने ही मैसेज आए हैं आप सब लोगों का। अगर किसी का और आया हो पैंतालीस सौ तो WhatsApp number all India का सत्तासी जीरो पचहत्तर और निन्यानवे तीन सौ आठ, इस पर आप मैसेज स्वरूप जानकारियां भेज सकते हैं। जब भी मैसेज करें तो अपना नाम, जिले का नाम, दोनों चीजें जरूर अवगत कराया करें। संध्या जी हैं वाराणसी से, जिला कार्यक्रम अधिकारी जो वाराणसी के हैं, उन्होंने अपने यहाँ से 30 अप्रैल को एक लेटर जारी किया। पत्रांक एक सौ चौरासी है। विषय में लिखा गया कि विभागीय वेबसाइट जो कि बाल विकास UP dot G O V dot in, जिसके अनुसार कार्यरत आंगनबाड़ी कार्यकर्ती, मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्ती और सहायिका, इनके आधार प्रमाणीकरण एवं मोबाइल नंबर के सत्यापन के संबंध में है। तो बहनों भाइयों ध्यान देना, आधार प्रमाणीकरण और मोबाइल नंबर का सत्यापन, ये दोनों कार्य अभी शेष रह गए हैं। बहुत से जिलों में यूपी के ये कार्य नहीं कराए गए, तो अब इन कामों में भी तेजी आएगी और ये काम कराए जाएंगे। इसी काम में आप सबको पता है बहुत सी बहनों का डेटा भी गलत है, किसी का बैंक में नाम गलत, किसी का आधार में नाम गलत, किसी का शैक्षणिक अभिलेख में अलग, यानी सब जगह अलग अलग देखने को मिल रहा। तो कहीं ना कहीं आधार प्रमाणीकरण और ये सब मोबाइल नंबर सत्यापन के दौरान कुछ न कुछ देखने को मिलेगा। लिखा गया उपयुक्त विषयक निदेशालय बाल विकास सेवा पुष्टाहार लखनऊ के पत्र संख्या उन्नीस सत्तर नौ फरवरी में आंगनबाड़ी कार्यकर्ती, मिनी कार्यकर्ती और सहायिका इनके विभागीय पोर्टल पर दर्ज आधार नंबर का प्रमाणीकरण एवं मोबाइल नंबर का सत्यापित किए जाने से संबंधित हेल्प फाइल एवं दिशा निर्देश यानी एसओपी पत्र के साथ में संलग्न करके अधोहस्ताक्षरी कार्यालय पत्र संख्या इक्कीस उन्यासी चौदह फरवरी 2024 के द्वारा निर्देश किया गया था कि आप लोग मार्च के अंतिम दिवस तक अपने परियोजना कार्यालय के समस्त आंगनबाड़ी कार्यकर्ती सहायिका मिनी का संलग्न पत्र एसओपी में दिए गए निर्देश का अनुपालन सुनिश्चित करें। परंतु आज 30 अप्रैल तक आप द्वारा आंगनबाड़ी मिनी और सहायिका का आधार प्रमाणीकरण एवं मोबाइल नंबर का सत्यापन विभागीय वेबसाइट पर नहीं किया गया। यहाँ यह भी अवगत कराना है कि विभागीय जूम बैठक के दौरान निदेशक महोदय द्वारा स्पष्ट निर्देश दिए गए थे कि अगर आंगनबाड़ी मिनी और सहायिका का आधार प्रमाणीकरण एवं मोबाइल नंबर का सत्यापन नहीं होता है तो संबंधित काम मानदेय भुगतान नहीं किया जा सकता है। उक्त निर्देश के क्रम में पुनः आपको अंतिम रूप से निर्देश है कि आप अपने परियोजना के अंतर्गत आंगनबाड़ी मिनी और सहायिका का विभागीय पोर्टल पर दर्ज आधार नंबर का प्रमाणीकरण एवं मोबाइल नंबर का सत्यापन 15 मई तक अनिवार्य रूप से करना सुनिश्चित करें। तो बोला गया था 30 अप्रैल तक इस कार्य को करने के लिए, लेकिन अभी तक ये किया नहीं गया। पहले मार्च में बोला गया था तो मार्च में भी नहीं किया गया, अप्रैल भी निकल गया, अब मई चल रही है। पंद्रह मई तक अभी फिर टाइम दिया गया है इस कार्य को करने के लिए। आंगनबाड़ी बहनों का जो भी विभागीय इस पोर्टल पर आधार पहले से फीड है उसका प्रमाणीकरण होगा, यानी चेक होगा और फिर उसका सत्यापन होगा। मोबाइल नंबर भी जो उस पर है फीड उनका भी सत्यापन होगा। तो ये कार्य बहुत ही जरूरी है। डीके सिंह डीपीओ वाराणसी से जिनका एक ये लेटर था। बदायूं की बात करें तो बाल विकास परियोजना अधिकारी बदायूं एक मई को यहाँ से भी एक पत्र जारी हुआ है जिसका पत्रांक तेरह है। समस्त सुपरवाइजरें इस्लाम नगर बदायूं की, जिनको सीडीपीओ ने लिखा और अवगत कराया कि जिला कार्यक्रम अधिकारी महोदय बदायूं के कार्यालय पत्र संख्या 112 30 4 24 के द्वारा अवगत कराया गया कि निदेशक महोदय के द्वारा प्रत्येक दिन आंगनबाड़ी कार्यकर्ती और सहायिका के आधार सत्यापन की समीक्षा की जाती है, जिसमें जनपद की समस्त परियोजनाओं के द्वारा पोषण ट्रैकर पर शत प्रतिशत आंगनबाड़ी कार्यकर्ती सहायिका के आधार सत्यापन पोषण ट्रैकर पर नहीं हुआ है, जो अत्यंत खेदजनक की स्थिति है, जिससे उच्चाधिकारियों द्वारा रोष प्रकट करते हुए दो दिन के अंदर अवशेष आंगनबाड़ी सेविका सहायिका के आधार सत्यापन कराते हुए अवगत कराने का निर्देश दिया गया। तो यहाँ पर आपको निर्देश है कि दिनांक तीन मई यानी कल तक अवशेष आंगनबाड़ी कार्यकर्ती सहायिका के आधार सत्यापन कराने के लिए और कराएं और कार्यालय को भी अवगत कराएं। निर्धारित समयावधि में कार्य पूर्ण न होने पर संबंधित सुपरवाइजर उत्तरदायी होंगी और माह मई के वेतन भुगतान की संतुति नहीं की जाएगी, जिसकी संपूर्ण जिम्मेदारी आपकी होगी। तो बदायूं में कल तीन तारीख तक ये कार्य करने के लिए बोला गया था। अगर इस समय में कार्य नहीं होगा तो मई महीने का मानदेय नहीं आएगा, उसकी संतुति नहीं की जाएगी। ये सब बातें यहाँ पर लिखी गई थी। वहीं एक और खबर है, चार आंगनबाड़ी केंद्र में ताला और फिर वहां पर नोटिस दिया गया, यानी केंद्र खुले नहीं थे, ताला लगा था, इस वजह से नोटिस दिया गया। मामला है सिंधौली का। बाल विकास परियोजना अधिकारी के द्वारा मंगलवार को सिंधौली क्षेत्र के चार आंगनबाड़ी केंद्रों का औचक निरीक्षण हुआ। निरीक्षण के दौरान तीन आंगनबाड़ी केंद्र बंद पाए गए। अधिकारी द्वारा कार्यकर्ती को नोटिस जारी करके जवाब मांगा गया है। सीडीपीओ ने बताया है कि संतोषजनक जवाब न होने पर मानदेय रोकने की कार्रवाई भी इनकी होगी। क्षेत्र के चार आंगनबाड़ी केंद्र का सीडीपीओ अजीत वर्मा द्वारा औचक निरीक्षण हुआ है, जिसमें आंगनबाड़ी केंद्र बलदेव नगर, गाढ़ा, उमापुर तीनों केंद्र पर ताला लटकता पाया गया। आगे आंगनबाड़ी केंद्र सरवा खुला पाया गया। निरीक्षण के दौरान बंद केंद्रों पर सीडीपीओ अजीत वर्मा ने नाराजगी जताते हुए संबंधित केंद्र की आंगनबाड़ी कार्यकर्ती के अनुपस्थित पाए जाने पर मानदेय रोकने की बात कही है। उन्होंने बताया है कि सभी तीनों केंद्रों पर ताला लटका पाया गया, जिससे यह साबित होता है कि कार्यालय खोला ही नहीं गया। तीनों केंद्रों की कार्यकर्तियों के उनको कारण बताओ नोटिस जारी करके तीन दिन के अंदर उनका स्पष्टीकरण मांगा गया है। स्पष्टीकरण संतोषजनक नहीं होगा तो कार्यकर्ती के मानदेय रोकने की कार्रवाई भी की जाएगी। तो ये कुछ चीज़ें यहाँ पर देखने को मिली हैं, तो अपना टाइम से सेंटर को खोलें। सूरजकली रायबरेली से हैं, इनको उन्होंने अपने वहाँ से कुछ भेजा है। सभी लोग तीन तारीख को अपने अपने बूथों पर उपस्थित रहेंगे और उसी दिन बूथों की जांच उच्चाधिकारी द्वारा की जाएगी। तो वैसे तो कल तीन तारीख हो चुकी है, तो अब जानकारी ये ज़्यादा काम की नहीं है। इसमें आज चार तारीख का भी है मामला, तो आज आज का देख लो। आज चार मई को भ्रमण लगा है, पूर्वाह्न आठ बजे से शाम के छः बजे तक, और जो कि दिनांक तीन मई को अपराह्न साढ़े चार बजे इसमें जनरल सेक्टर वगैरह सब ये लिखे गए हैं। एक सौ इक्यासी सलोन, एक सौ बयासी सरेनी, एक सौ तिरासी ऊंचाहार विधानसभा क्षेत्रों के नाम हैं। तो आज भ्रमण का दिनांक यहाँ पर चार मई को भी है। कल तीन को भी बछरावा, हरचंदपुर, रायबरेली में था, बाकी तीन में आज है। तो ये कुछ चीज़ें देखने को मिली। प्रफुल्ल कुमार त्रिपाठी उप जिला निर्वाचन अधिकारी रायबरेली से जिनका लेटर था। सुजाता संभल से आती हैं। स्वीप कार्यक्रम के अंतर्गत मतदान परसेंट बढ़ाए जाने को सीडीओ ने बैठक की है। चंदौसी का ये मामला है। लोकसभा सामान्य निर्वाचन 2024 के अंतर्गत स्वीप कार्यक्रम के अंतर्गत मतदाता के दिन यानी मतदान के दिन मतदाताओं को बुलाने के लिए बुलावा टोलियां बनाए जाने के लिए सब बातें कही गई हैं। तो ये सब बातें निकल के आई। आंगनबाड़ी बहनें यहाँ पर मौजूद हैं, देख सकते हैं आप लोग, और उनको इन कार्यक्रमों में जो है अधिक से अधिक लोग मतदान करें, इसके लिए उनको जागरूक किया जा रहा है और उनको ट्रेनिंग दी जा रही है, यानी प्रशिक्षण दिया जा रहा है। तो ये कुछ मामले हैं जो सात मई को मुख्यालय पर बुलाया जाएगा ग्रामवासियों को घर घर जाकर, यानी सात मई के दिन उनको जागरूकता वहां पर फैलाएं, इसके लिए बोला जा रहा। तो सात मई के कार्यक्रम को लेकर वहां चुनाव ना होने हैं। तो कुल मिलाकर के आज के इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं और अगले वीडियो में आपको मिलते हैं। धन्यवाद।